हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel best notes tutorial में। तो आज का जो टॉपिक है वो है उत्तराखंड राज्य निर्माण आंदोलन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। और इसमें जो आपका पहला क्वेश्चन है वो है आपका उत्तराखंड पृथक राज्य की मांग सर्वप्रथम कब उठाई गई थी? ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और अच्छे क्वेश्चन है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number B, sorry option B 1938। तो इसके बारे में थोड़ा सा जानेंगे। हिमालय की गोद में स्थित गढ़वाल और कुमाऊं क्षेत्र को मिलाकर एक पृथक राज्य बनाने के संबंधी मांग सर्वप्रथम 5 और 6 मई सन 1938 को श्रीनगर यानी कि गढ़वाल क्षेत्र में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विशेष अधिवेशन में उठाई गई थी। स्थानीय नेताओं के इस मांग को अधिवेशन की अध्यक्षता कर रहे जवाहरलाल नेहरू ने समर्थन किया था। ओके, तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो है वो है आपके निम्न में से किसने दिल्ली में पृथक राज्य की मांग को लेकर गढ़ देश सेवा संघ का गठन किया था? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी देव सुमन। सन 1938 में पृथक राज्य की मांग हेतु श्री देव सुमन ने दिल्ली में गढ़ देश सेवा संघ नाम से एक संगठन बनाया था। बाद में इस संगठन का नाम हिमालय सेवा संघ हो गया। तो अगला क्वेश्चन है, उत्तरांचल और हिमाचल को एक वृहद हिमालयी राज्य बनाने के उद्देश्य से पर्वतीय विकास जन समिति का गठन किस सन में हुआ था? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 1950 को। सन 1950 में हिमाचल और उत्तरांचल को मिलाकर एक वृहद हिमालयी राज्य बना बनाने के उद्देश्य से पर्वतीय विकास जन समिति पर्वतीय विकास जन समिति का गठन किया गया था। ओके, तो अगला क्वेश्चन है, सन उन्नीस सौ सड़सठ में रामनगर में पृथक राज्य हेतु पर्वतीय राज्य परिषद का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया था? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए दयाकृष्ण पांडे। 24 और 25 जून सन उन्नीस सौ सड़सठ में रामनगर में आयोजित सम्मेलन में पर्वतीय राज्य परिषद का गठन किया गया था। इसके अध्यक्ष श्री दयाकृष्ण पांडे जी थे और उपाध्यक्ष गोविंद सिंह मेहरा और जो महासचिव थे वो थे नारायण दत्त सुंदरियाल जी। ओके, तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो इसमें जो अगला क्वेश्चन है वो है पर्वतीय राज्य परिषद का पुनर्गठन कर पृथक पर्वतीय राज्य परिषद किन दो व्यक्तियों को शामिल करते हुए गठित किया गया था? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, ए और बी दोनों, यानी प्रताप सिंह नेगी और नरेंद्र सिंह बिष्ट। तो इसके बारे में भी थोड़ा जानेंगे। प्रताप सिंह नेगी व नरेंद्र सिंह बिष्ट को शामिल करते हुए सन 1973 में पर्वतीय राज्य परिषद पर्वतीय राज्य परिषद का पुनर्गठन कर पृथक पर्वतीय राज्य पृथक पर्वतीय राज्य ओके परिषद गठित किया गया था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। कौशिक समिति ने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ चौरानवे में कहाँ राजधानी बनाने की सिफारिश की? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, गैरसैंण। कौशिक समिति ने मई उन्नीस सौ चौरानवे में अपना रिपोर्ट प्रस्तुत किया और रिपोर्ट में तत्कालीन पर्वतीय जिलों को मिलाकर पृथक उत्तराखंड राज्य और उसकी राजधानी गैरसैंण में बनाने की सिफारिश की गई थी। कौशिक समिति ने अपनी रिपोर्ट में गैरसैंण राजधानी बनाने की सिफारिश की। तो अगला क्वेश्चन है, तो आपका क्वेश्चन ये है कि 1 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को खटीमा गोलीकांड उत्तराखंड के इतिहास में किस रूप में जाना जाता है? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, काला दिवस। ओके, 1 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को उधम सिंह नगर के खटीमा में पुलिस द्वारा छात्रों तथा पूर्व सैनिकों की रैली पर गोली चलाने से 25 लोग मारे गए थे। इस घटना के दूसरे दिन मसूरी में झूला घर पर विशेष प्रकट करने के लिए आयोजित रैली में उत्तेजित लोगों ने पीएससी तथा पुलिस पर हमला कर दिया। इस घटना में पुलिस उप, उप अधीक्षक उमाकांत त्रिपाठी मारे गए थे और फिर पुलिस द्वारा गोली चलाने पर सात आंदोलनकारी मारे गए। इनमें दो महिलाएं हंसा धनाई व बेलमती चौहान भी मरी थी। तो अगला क्वेश्चन है, क्रूर शासक की क्रूर साजिश यह किससे संबंधित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए, रामपुर तिराहा, यानी वर्तमान का मुजफ्फरनगर। ओके, तो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को दिल्ली में होने वाली रैली में भाग लेने जा रहे आंदोलनकारियों पर रामपुर तिराहे यानी मुजफ्फरनगर पर उत्तर प्रदेश पुलिस ने अमानुषिक अत्याचार किया। उसके बाद मुजफ्फरनगर में महिलाओं के साथ पुलिसकर्मियों ने दुराचार किया और पुलिस फायरिंग में छह लोगों की मृत्यु हो गई थी। इस कृत्य को क्रूर शासक की क्रूर साजिश कहकर पूरे विश्व में निंदा हुई। इस कांड के विरोध में 3 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को पूरे उत्तराखंड क्षेत्र में हिंसक प्रदर्शन हुआ और सात लोग शहीद हो गए थे। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। लाल किले की प्राचीर के किस प्रधानमंत्री ने सर्वप्रथम उत्तराखंड के गठन की घोषणा की? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा option number A, H D Deve Gowda. तो 15 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को लाल किले की प्राचीर से तत्कालीन प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा ने उत्तराखंड राज्य का निर्माण करने की घोषणा की पंद्रह आठ उन्नीस सौ छियानवे को। ओके, तो अगला क्वेश्चन है, राजधानी विवाद पर विराम लगाते हुए मुख्यमंत्री विजय बहुगुणा ने विधानसभा भवन बनाने का निर्णय कब लिया था? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, तीन नवंबर 2012। राजधानी विवाद पर विराम लगाते हुए तीन नवंबर सन 2012 को मुख्यमंत्री विजय बहुगुणा ने गैरसैंण में मंत्रिपरिषद की बैठक आयोजित की और विधानसभा भवन बनाने का निर्णय लिया। तो अगला क्वेश्चन है, अभी जो क्वेश्चन है वो है आपका राज्य प्राप्ति आंदोलन के शहीदों के बारे में। तो ये क्वेश्चन है, जीत बहादुर गुरुंग शहीद कब हुए थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, आठ अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को पौड़ी में। ओके, और इनके साथ सॉरी, तो अगला क्वेश्चन है, निम्न में से एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को खटीमा में कौन-कौन शहीद हुए थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी, यानी धर्मानंद भट्ट और गोपीचंद ये अलग थे और ये अलग थे, परमजीत सिंह और रामपाल और भवान सिंह। और इनके अतिरिक्त एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को खटीमा कांड के शहीद धर्मानंद भट्ट, गोपीचंद, रामपाल, भगवान सिंह सिरोला, प्रताप सिंह, परमजीत सिंह और सलीम अहमद और भुवन सिंह थे। तो अगला क्वेश्चन है, धनपत सिंह, मदन मोहन ममगाई, बलवीर सिंह, जेठू सिंह, राय सिंह आदि कहाँ शहीद हुए थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, यानी मसूरी। दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे के मसूरी कांड के शहीद थे धनपत सिंह, बेलमती चौहान, राय सिंह बंगारी, हंसा धनाई, मदन मोहन ममगाई, बलवीर सिंह नेगी, जेठू सिंह व उमाशंकर त्रिपाठी, ये डीएसपी थे। तो अगला क्वेश्चन है, दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को रामपुर तिराहा यानी मुजफ्फरनगर में कौन-कौन शहीद हुए थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा, आपको दिख ही रहा है, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, यानी रविंद्र रावत और सत्येंद्र सिंह चौहान और गिरीश कुमार भद्री और सूर्य प्रकाश थपलियाल और राजेश लखेड़ा। गिरीश कुमार भद्री, सत्येंद्र सिंह चौहान, रविंद्र रावत, सूर्य प्रकाश थपलियाल, राजेश लखेड़ा और अशोक कुमार कौशिक दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को दिल्ली में आयोजित रैली में भाग लेने जा रहे थे, आंदोलनकारियों में से थे और रामपुर तिराहा यानी वो मुजफ्फरनगर में शहीद हो गए थे। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं और अगला क्वेश्चन जो है वो है उत्तराखंड राज्य के निम्नलिखित में से नेपाल को स्पर्श करने वाले कौन-कौन से जिले हैं? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, यानी उधम सिंह नगर, चंपावत, पिथौरागढ़। तो इनके लिए दो लाइन। उत्तराखंड राज्य के तीन जिले यानी पिथौरागढ़, चंपावत और उधम सिंह नगर, ओके, ये नेपाल को स्पर्श करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य के पर्वत घाटियों में बसे प्रमुख नगर जिले कौन-कौन से हैं? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, यानी पिथौरागढ़, चंपावत, देहरादून। तो अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड का वह कौन सा जिला है जिसे दो देश स्पर्श करते हैं? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा option number C Pithoragarh. Pithoragarh जिले को दो देश स्पर्श करते हैं जो कि नेपाल और चीन है। यानी क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि उत्तराखंड का वह जिला कौन सा है जो चीन और नेपाल को स्पर्श करता है। तो इन दोनों का आंसर सेम ही होगा, पिथौरागढ़ और और चीन और नेपाल से एक क्वेश्चन आएगा तो उसका आंसर होगा पिथौरागढ़। ओके, नो प्रॉब्लम। तो अगला क्वेश्चन है उत्तराखंड क्रांति दल यानी यूकेडी। ओके, उत्तराखंड क्रांति दल के विधायक के रूप में उत्तर प्रदेश विधानसभा में उत्तराखंड राज्य से संबंधित प्रथम प्रस्ताव किसने रखा था? ओके, तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, जसवंत सिंह बिष्ट। सन 1990 में जसवंत सिंह बिष्ट ने उत्तराखंड क्रांति दल के विधायक के रूप में उत्तर प्रदेश विधानसभा में पृथक राज्य का पहला प्रस्ताव रखा था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, किस व्यक्ति की अध्यक्षता में मसूरी में उत्तराखंड क्रांति दल का जन्म हुआ था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा option option D, doctor Devidutt Pant. Okay, यानी 24 और 25 जुलाई सन उन्नीस सौ उनहत्तर यानी 1979 को मसूरी में आयोजित पर्वतीय जन विकास सम्मेलन में उत्तराखंड क्रांति दल का जन्म हुआ था, यानी यूकेडी, यानी इस दिन यहाँ के अध्यक्ष बने होंगे, तो इसीलिए वो कह रहा है कि जन्म हुआ था, नो प्रॉब्लम। ओके, तो इसके प्रथम जो अध्यक्ष थे वो कुमाऊं विश्वविद्यालय के तल तत्कालीन कुलपति यानी डॉक्टर देवीदत्त पंत बनाए गए थे। इस दल का केवल एक लक्ष्य राज्य की समस्याओं का निराकरण करते हुए आठ पर्वतीय जिलों को मिलाकर अलग राज्य की स्थापना करना था। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है, पृथक राज्य यानी पृथक उत्तराखंड राज्य को सर्वप्रथम किस राष्ट्रीय पार्टी ने घोषणा अपने घोषणा पत्र में शामिल किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, बीजेपी यानी भारतीय जनता पार्टी। तो दोस्तों हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को कर दें सब्सक्राइब, और हमारे पिछले वीडियो देखने के लिए चैनल पर करें विजिट, और वहाँ बहुत ढेर सारी वीडियो बनी हुई हैं। तो मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय, टेक केयर।